नमस्कार एक पर फिर से आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हमारे चैंदल में दोस्तों अक्सर आपने अपने घर के बड़े बुजरुग दादा दादी से यह जरूर सुना होगा कि बदाम खाओ स्वस्त रहो मतलब कि बदाम का सेवन कई सालों से हम भारतिय लोग करते आए हैं लेकिन दोस्तों 99% लोग को यह नहीं पता है कि उन्हें बदाम किस परकार से खाने चाहिए और बदाम खाने से क्या-क्या फाइदे होते हैं क्योंकि दोस्तों कभी-कभी केसिस की ज्यादा मातरा नुकसान दायक साबित हो सकती है कुछ ऐसा ही है बदाम के साथ क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है तो ऐसे में यह जन्ना बहुत ही जरूरी है कि एक दिन में कितना बदाम खाना चाहिए क्योंकि दूस्तो अतधिक मातरा में बदाम का सेवन करने से बहुत सारी समस्याएं हो सकती है या फिर गलत तरीके से अगर आप बदाम का सेवन करते हैं तो आपको काफी मातरा में नुकसान भी हो सकता है तो इस वीडियो में हम आपको बदाम खाने का सही तरीका बताएंगे और इसका इस्तमाल किस तरह से किया जाना चाहिए इसके बारे में बताएंगे और एक दिन में आप कितना बदाम खा सकते हैं उसके बारे में भी जनकारिया देंगे और अगर आप गलत तरीके से बदाम को खाते हैं तो कौन-कौन से नुक्सान हो सकते हैं इसके बारे में भी जनकारिया देंगे तो वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि वीडियो बहुत ही मयदार होने वाला है दोस्तो तेज बुद्धी, सुंदर चेहरा, स्वस्त शरीर अगर आप चाहते हैं तो आपको अपने भोजन में बदाम को सामिल जरूर से करना चाहिए बदाम बहुती पुसततों से भरपूर होता है, बदाम खाने से हमारा सरीर बहुती स्वस्त राता है और हमारा मस्तिस्क भी हेल्दी बनता है बदाम फाइबर प्रोटीन और हेल्दी फैट से भरपूर होता है जो आपको ओभर इटिंग से रुकता है यानि बदाम खाने से आपको छोटी छोटी भूख नहीं लगती है अगर आप अपने मसल्स और हडियों को मवजूद बनाना चाहते हैं तो दोस्तो कल सही बदाम खाना सुरू कर दीजिए बदाम खाने से लीवर कैंसर का खतरा बहुती कम होता है क्योंकि इसमें बीटामीन E काफी मत्तरा में होता है बदाम में मौजूद बीटामीन E अधिक कुमर में आखो और दिल को होने वाले लुकसान से बचाते हैं बदाम दिल को स्वस्त रखता है क्योंकि खराब केलोस्टोल को बेहतर बनाता है बदाम के सेवन से पाचन तंतर सही रहता है बदाम के सेवन से हमारी हडिया मजबूत बनती है बदाम खाने से रोक परतिरोधक छमता बढ़ता है जिससे सर्ति खांसी, जुकाम, बुखार आदे का असर जल्दी नहीं होता है बदाम में केल्सियम होता है जिससे हमारे दान वो हडिया मजबूत बनती है लेकिन दोस्तों कहते हैं जो चीज इतना अच्छा होता है उतना ही जदा नुखसान दायक भी होता है तो अगर आप बदाम बीना भीगोए हुए खाते हैं तो दोस्तों इससे आपके सरीर के अंदर खून में पीत की मातरा बढ़ सकती है खाली पेट सुखे बदाम खाने से पीत बढ़ता है और पाचन सम्मंदी समस्याएं होती है सुखे बदाम जदा खाने से कॉब्ज, तवचारोग, अतिधिक पसीना जैसी समस्याएं हो सकती है तो चलिए जानते हैं आपको एक दिन में कितने बदाम खाने चाहिए और बदाम खाने का सही तरीका क्या होना चाहिए दोस्तों आपको एक दिन में 3-4 बदाम ही खाने चाहिए सबसे पहले आप रातरी में हलका सा गुनोना पाई ले और उस पानी में तीन से चार बदाम को डाल दे कम से कम आठ घंटे के लिए उसे भ्योर कर रखें और सुबह छिलके को उतार ले और इसे खा ले या पचने में बहुत यदा आसान हो जाता है उम्यत करता हूँ आज की जनकारी आपको बहुत ही पसंद आई होगी लाइक करें अपने में दोसों में शेयर करें हम अपसे जल्दी मिलते हैं किसी और नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नबस कर दूस्तू